हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? Noor's Kitchen में आप सबका स्वागत है। आज मैं आप सबके साथ बहुत ही मज़ेदार रेसिपी शेयर करने वाली हूँ namkeen mathri की, जो बारिश के मौसम में चाय के साथ बहुत ही मज़े के लगते हैं। आप सुबह हो या शाम इसे इंजॉय कर सकते हैं और ये बहुत ही जल्दी बन जाते हैं घर के सामानों से। आप मेरा पूरा वीडियो देखें तभी आपको समझ में आएगा कि मैंने कैसे स्टेप बाय स्टेप आपको समझाया है। इसके बिना किए ही आप पूरा वीडियो देखें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे, उसमें हम मैदे को छान लेंगे। यहाँ पर हमने दो cup मैदे का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो कम या ज़्यादा ले सकते हैं। मैदे को छानना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि बरसात का मौसम है ना, तो इसमें कीड़े वगैरह हो सकते हैं। इसलिए आप जब भी कुछ बनाएं तो मैदे को छान लिया करें। अब छानने के बाद इसमें हम फ्लेवर के लिए कुछ सामान डालेंगे। सबसे पहले हम इसमें अजवाइन को डालेंगे। अजवाइन को थोड़ा मसल कर डालें, ये डाइजेस्ट के लिए बहुत अच्छा होता है, इसलिए आप इसे ज़रूर डालें। अब उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। फिर इसमें कसूरी मेथी डालें, स्वाद अनुसार नमक डाल दें। उसके बाद इसमें मंगरेल डाल दें, इससे भी इसका फ्लेवर बहुत इन्हेंस हो जाता है। अब इसे अच्छी तरह से आप मिला लें, इस तरह से मिलाएं। मिलाने के बाद इसमें हम थोड़ा सा घी डाल देंगे। ये तीन चम्मच है खाने के। हमने इसे थोड़ा सा गर्म कर लिया है। अब इसे हम मिला लेंगे, अच्छी तरह से मिलाएं आप जब तक ये पूरा मिक्स ना हो जाए। ये देखिए मोयन तैयार हो गया है। इस तरह से मुट्ठी बने तो समझे कि मोयन तैयार है। अगर ना बने तो थोड़ा सा और घी डाल दें। उसके बाद इसमें हम पानी डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा ही पानी डालकर आप इसे गूँथें, क्योंकि इसका सॉफ्ट डो नहीं बनाना है, थोड़ा हार्ड होना चाहिए तभी namkeen परफेक्ट बनेगा आपका। इसलिए आप हल्का हल्का पानी डालकर ही इसे गूँथें। हमें एकदम सख्त डो लगाना है। ये देखिए हमने आटे को गूंद लिया है। अब इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए ढककर रेस्ट पर रख देंगे ताकि ये अच्छी तरह से सेट हो जाए। मिलते हैं 10 मिनट के बाद। तो चलिए फ्रेंड्स 10 मिनट हो गए हैं, आटे को देख लेते हैं। ये देखिए आटा सेट हो गया है। अब इसे हम हल्का सा मिला लेंगे और मिलाकर इसे साइड में रख देंगे। अब हम यहाँ पर एक सेलेरी तैयार करेंगे, जिसके लिए हम यहाँ पर थोड़ा सा घी लिया है, यानी कि दो चम्मच घी है और दो चम्मच मैदा रखकर इसे हम मिक्स कर लेंगे। ये हमारी सेलेरी तैयार हो गई namkeen में लगाने के लिए। अब इसे हम साइड में रख देंगे। अब आटे से हम एक बड़ा सा पोर्शन लेंगे, क्योंकि हम एक ही बार में बहुत सारे namkeen बनाने वाले हैं, इसलिए हम एक ही बार बहुत सारा पोर्शन लेकर इसे हम बेल लेंगे।
आप हाथ से प्रेस कर दें इसे थोड़ा सा, उसके बाद बेले, आसानी होती है इस तरह से बेलने में। अब हम इसे एक बड़ा सा रोटी बना लेंगे। ये देखिए रोटी बन गया है। अब इसके ऊपर हम सेलेरी लगा देंगे। अच्छी तरह से हर तरफ सेलेरी को फैला दें। उसके बाद इसे रोल कर दें। रोल करने के बाद इसके हम छोटे-छोटे टुकड़े कट कर लेंगे। इस तरह से आप छोटे-छोटे टुकड़े कट करें। आपको जितनी बड़ी साइज़ की mathri चाहिए उतना ही बड़ी साइज़ के टुकड़े कट करें। छोटा चाहिए तो छोटा काटें, बड़ा चाहिए तो बड़ा काटें, मगर छोटा ही देखने में थोड़ा अच्छा लगता है। ये देखिए अब इस तरह से हम प्रेस कर देंगे और उसके बाद इसे हम बेल लेंगे। धीरे धीरे बेलें इस तरह से। उसके बाद ये हो गई ना एक पूड़ी। अब इस पूड़ी में हम ऊपर से थोड़ा सा फिर सेलेरी लगाएंगे, क्योंकि ये हम परत वाली Namkeen बना रहे हैं इसलिए सेलेरी लगाना ज़रूरी है, तभी तो परत खुलेगा। ये देखिए एक तरफ से हमने लगा लिया है। उसके बाद इस तरह से आप फोल्ड कर दें, दूसरी तरफ भी सेलेरी को लगाएं। उसके बाद फिर इसे हम बेल लेंगे। ये देखिए तीन कोने से ही बेले, मेरी थोड़ी शेप बिगड़ गई है, आप ध्यान से बेलें। अब इसी तरह से हम दूसरे पोर्शन को भी बेल लेंगे। ये भी पूड़ी की तरह बन गया है सेम। अब उसके ऊपर हम सेलेरी लगा लेंगे, फिर दूसरी तरफ से फोल्ड करके सेलेरी लगाएं। उसके बाद इसे बेल कर रेडी कर लें। इसी तरह से आप सारी mathri को बना सकते हैं। ये तो हो गया एक तरीका। अब दूसरा तरीका मैं बता देती हूँ आपको, जो बहुत ही आसान है। आप एक छोटा सा पोर्शन लें आटे का, उसके बाद उसे अच्छी तरह से गोल कर लें। जितनी बड़ी साइज़ चाहिए उतना ही बड़ा लें। उसके बाद इसे गोल करके अब बेल लें। इससे एक ही mathri बनेगी एक बार में। इसे भी आप पूरी की तरह बेल कर सेलेरी लगाएं, फिर फोल्ड करें, फिर सेलेरी लगाएं। उसके बाद इसे तीन कोने शेप में बेल लें। ये देखिए सारी mathri तैयार हो गई है। इसी तरह से हमने सारी mathri को तैयार कर लिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारी mathri बनकर तैयार है। अब दूसरे प्रोसेस में चलते हैं। अब इसे हम फ्राई करेंगे। सबसे पहले हम एक कढ़ाई में तेल को गरम कर लेंगे। तेल को आप हल्का ही गरम करें, मीडियम फ्लेम पे। ज़्यादा तेल गरम नहीं होना चाहिए, नहीं तो आप Namkeen रखेंगे तो वो जल जाएगा और लाल हो जाएगा, मगर Crispy नहीं होगा। इसलिए आप मीडियम फ्लेम पे ही इसे फ्राई करें। इसी तरह से आप उलट पुलट कर धीमी आंच पे इसे पकाते रहें पेशेंस के साथ। इसे पकने में थोड़ा टाइम लगता है। हड़बड़ी में इसे आप हाई फ्लेम पे कभी भी ना पकाएं, नहीं तो अंदर से ये कच्चा रह जाएगा और Crispy नहीं बनेगा। जितना आप लो फ्लेम पे इसे पकाएंगे उतना ही ये अंदर से Crispy बनेगा। आपको ये recipe पसंद आ रही है तो एक लाइक ज़रूर कर दें और एक बार आप ज़रूर बनाकर अपनी फैमिली को खिलाएं। और इसे आप बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं, ये बहुत दिनों तक चलते हैं।
कोई भी मेहमान आ जाए तो आप झटपट से ये चाय के साथ सर्व कर सकते हैं, इसलिए आप एक बार ज़रूर बना कर देखें। पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें और फ्रेंड्स में शेयर भी कर दें। इसे ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, नहीं तो ये मैदे का है, बाद में ये ठंडा होने के बाद ज़्यादा ब्राउन दिखने लगेगा तो अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए हल्का ब्राउन में ही इसे निकाल लें। ये देखिए कितने खूबसूरत कलर आए हैं ना, मुंह में पानी आ रहा है ना। तो चलिए जाइए अपने किचन में और एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई करें। बारिश के मौसम ख़त्म होने से पहले आप एक बार ज़रूर बना लें, नहीं तो आप पछताएंगे कि क्यों ना हम बारिश के मौसम में इसे चाय के साथ एंजॉय किया। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत सारा ख्याल रखें। Thanks for watching.